Hello friends, cooking classes में आपका स्वागत है। मैं हूं Ekta Aggarwal. आज हम आटे का हलवा बनाना सीखेंगे, तो चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले मुझे चाहिए घी। मैंने एक कटोरी घी ले लिया है, एक कटोरी आटा ले लिया है और एक कटोरी ही चीनी ले ली है। और मैंने कढ़ाई ले ली है जिसको मैंने गरम कर लिया है, आप भी कर लीजिएगा। अब मैं इसमें सबसे पहले घी डालूंगी। इसमें हलवा बनाते वक्त दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखें, आपका सब चीज़ इक्वल होना चाहिए। एक कटोरी आपने घी लिया तो एक कटोरी ही आटा, एक कटोरी ही चीनी होनी चाहिए। अगर आप दो कटोरी घी ले रहे हो तो दो कटोरी आटा, दो कटोरी चीनी होनी चाहिए। और पानी हमेशा डबल डलता है। अगर एक कटोरी आटा है तो दो कटोरी पानी डलेगा। अब आप इसे अच्छे से गर्म कर लीजिए। फ्रेंड्स, आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा फ्यूचर में हम कोई भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आपके पास आएगी। अब जैसे कि मेरा घी गर्म हो गया है, मैं इसमें भी आटा ऐड करूँगी। अब इसको हमें सिम गैस पे भूनना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए और इसमें से एक स्मेल आने लगेगी कि अच्छी सी आटा सिकने की। अब हम इसे भूनते हैं। इसको कम से कम तीन से चार मिनट लग जाएगी सिम गैस पे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा आटा भुन गया है। अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब मैं साथ में ही दो कटोरी पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करते ही हमें फटाफट इसको चलाना, नहीं तो इसमें गांठें पड़ जाती हैं। और अपने हाथ का भी ध्यान रखें। अब इसे घुमाते रहिए धीरे धीरे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये गाढ़ा भी हो गया है। अब हमारा हलवा तैयार है। बस हमारा हलवा तैयार हो गया है। अब आप गैस बंद कर दीजिए और अब आप इस पे अब आप इसको सर्व कीजिए। और आप इस पे गार्निश के तौर पे ये बादाम लगा लीजिए। मैंने बादाम पहले से कट करके रखे हैं। आप चाहें तो काजू भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और फ्यूचर में आप अगर हमसे कुछ और बनवाना सीखना चाहते हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम वो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.